बच्चो आज में आपको कक्षा चार की हिंदी फर्स्ट पढ़ाती हूँ जिसमें आज हम आपको पढ़ाएंगे पार्ट एक पार्ट एक अपना देश सबारें अगर हम नहीं देश के काम आए धरा क्या कहेगी गगन क्या कहेगा चलो श्रम करें देश अपना सबारें युगों से चड़ी जो खुमारी उतारें अगर वक्त पर हम नहीं जाग पाए शुबा क्या कहेगी गगन क्या कहेगा अगर हम नहीं देश के काम आए धरा क्या कहेगी गगन क्या कहेगा मधुर गंद का अर्थ है खुम महके पड़े संकटों की भले मार चहके अगर हम नहीं पुस्पसा मुस्काए वैथा क्या कहेगी चमन क्या कहेगा अगर हम नहीं देश के काम आए धरा क्या कहेगी गगन क्या कहेगा बात हो चुका बहुत हो चुका श्वर्ग भूग पर उतारे करें कुछ नया स्वस्त सोचें विचारें अगर हम नहीं जोती बन जिल मिलाए निसा क्या कहेगी गगन क्या कहेगा अगर हम नहीं देश के काम आए धरा क्या कहेगी गगन क्या कहेगा इसमें अगर हम अपने देश के काम नहीं आए हमने अपने देश पर श्रम नहीं करा अपना देश नहीं सवारा तो युगों से जो हमारे देश में खुमारी हम पर चड़ी हुई है और इस गंध क्या कहेगी पड़े संकटों की मार भले हम पर कितनी भी संकटा आएं लेकिन हम हमें साथ चहकते रहें मुस्कुराते रहें हमें देख कर मुस्कुराएं हम नहीं कुस्कुराएं तो वैथा क्या कहेगी चमन क्या कहेगा बाग क्या कहेगा सब क्या कहेंगे हम स्वस्त सोचे विचारें करे कुछ नया हमें नित नया काम करना चाहें और रोज अच्छी अच्छी बाते सोच विचारने चाहें जो हम जोती बनकर इस तरह में जिल मिलाएं निसा क्या कहेगी गवन क्या मिलब धर्टी क्या कहेगी आंसमान क्या कहेगा अगर हम अपने देश के काम नहीं आए तो ठीक है बच्चो इसको आप अपने याद करो लिखो कॉपी में और अपना अच्छी तरह से याद करो ठीक है ये पोएम आपको पूरी तरह से याद करनी है इसे बहुत साफ साफ अक्षरों में बड़ा बड़ा लिखकर कॉपी में याद करो और लिखो ठीक है बाई